दोस्तों, अगर आपके घर में भी TV unit, cabinet, shoe rack या almirah है और उसमें आपको ये डोर्स में प्रॉब्लम आ गई है कि अगर आप यहाँ पे देखें तो ये बंद नहीं हो रहा है, यहाँ से गैप आ गया, मैं अपनी फिंगर डालूँ तो यहाँ से फिंगर अंदर चले जा रही है और इस तरीके से देखिए तो ये यहाँ पे ऊपर अटक रहा है। तो आज के मैं बताऊंगा इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपके पास एक ही चीज़ होनी चाहिए जो कि है स्क्रू ड्राइवर। अगर आपके स्क्रू ड्राइवर नहीं है तो आप मार्केट से ले लीजिए। बेस्ट रहेगा कि आप प्लस वाला लें। प्लस वाला मतलब जिसमें इस तरीके से प्लस बना होता है चारों साइड से, आपको वैसा वाला स्क्रू ड्राइवर मिल जाए तो बहुत बढ़िया रहेगा। आपको मार्केट में चालीस से पचास रुपये का मिल जाएगा। अगर आपको ये वाले स्क्रू ड्राइवर चाहिए तो इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके परचेस कर सकते हैं। अब ये प्रॉब्लम क्यों आती है मैं आपको सबसे पहले वो दिखाता हूँ। तो जब आप लॉन्ग टर्म तक अपनी almirah या Cabinet को यूज़ करते रहते हैं तो उसमें होता क्या है, अंदर के साइड में जो हिंजेस लगे होते हैं, इनको हम हिंजेस कहते हैं, इनकी जो एडजस्टमेंट है वो ख़राब हो जाती है। तो उसी के कारण आपके जो डोर्स हैं, चाहे वो Cabinet के हों या Shoe Rack के हों या TV Unit या almirah किसी के भी हो, इस तरीके से वो आपको ये वाली लचक या अटकने की प्रॉब्लम आपको ये दिख जाएगी। पहले आपको मैं ये एक्सप्लेन कर देता हूँ कि ये जो हिंज होता है ये वर्क कैसे करता है। इसमें दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो ये वाला और एक पीछे वाला। ये दोनों के ही दोनों जो होते हैं आपके इस तरीके के जो स्क्रू ड्राइवर होते हैं प्लस वाले, उनसे खुल जाते हैं और टाइट भी हो जाते हैं। अब इसमें जो पहले वाला है जो आप यहाँ पे स्क्रू देख पा रहे हैं, जिसको मैं यूँ करके लगाऊँ, हो सकता है वीडियो एंगल में आप प्रॉपर देख ना पाएँ, तो ये खुलता है या टाइट होता है। जब भी आप इसको टाइट करेंगे इस तरीके से तो यह करेगा क्या, इस वाले बोर्ड को जिस पे भी ये हिंज लगा है उसको ऊपर की तरफ ले जाएगा, मतलब अप साइड ले जाएगा। और जैसे भी इसको आप ढीला करेंगे, मतलब इसको लूज खोलना शुरू करेंगे, तो आप देखेंगे ये जो आपका डोर है ये नीचे की साइड जाएगा, डाउन साइड जाएगा। तो जब भी आप इसको खोलेंगे तो ये डाउन जाएगा, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और अगर इसको मैं टाइट करूँ तो ये अप साइड जाएगा। तो इसका वर्क क्या होता है, टाइट करने पे अप जाएगा, लूज करने पे डाउन जाएगा। तो आपको अगर इसकी हाइट एडजस्ट करनी है अपने डोर की तो आप इसको अप एंड डाउन कर सकते हैं इस स्क्रू की हेल्प से। अब ये जो पीछे वाला जो आप यहाँ पे स्क्रू देख रहे हैं, जिसको मैं अगेन यहाँ पे लगाऊं स्क्रू ड्राइवर की इस हेल्प से, तो ये भी देखिए ये भी खुल रहा है या टाइट हो रहा है, मगर इसमें खुलना टाइट होने वाला कॉन्सेप्ट नहीं होता। ये हिंज को आगे पीछे स्लाइड करने में हेल्प करता है। मान लीजिए आपका डोर जो है वो इन जगहों पे अटक रहा है, एकदम टच होके रगड़ खा के चल रहा है, जबकि आपने इसकी हाइट को प्रॉपर यहाँ से एडजस्ट कर दिया है। तो उस केस में आपके इस डोर को इस पर रगड़ ना लगे, मतलब तो उस तरीके के चीज़ के लिए हम इसका यूज़ करते हैं ताकि ये स्लाइड कर सके। जैसे अभी मैं देखिए इसको हल्का सा ढीला कर दिया है तो आप देखेंगे ये इस तरीके से स्लाइड कर रहा है। तो अगर आपको यहाँ पे गैप बनाना है ताकि जब मैं इसको टाइट करूँ तो यहाँ से अड़े ना, तो उस केस में आप इसको उस तरीके से एडजस्ट करते हैं ताकि यहाँ हो। और जहाँ पे भी आपको प्रॉपर फिटिंग मिल जाए, जैसे अभी मैं इसको हल्का सा करता हूँ लॉक यहाँ पे, जहाँ से जहाँ पे भी आपको मिल जाए उस केस में आप उसको पोजीशन पे इसको टाइट कर दीजिए। सेम इसका भी वही कॉन्सेप्ट है कि आपको अप एंड डाउन करना है। अब जो भी आपको परफेक्ट हाइट मिल रही है उस केस में उसको उसी लोकेशन पे छोड़ दीजिए, इस डोर की जो प्रॉपर फिटिंग है वो हो जाएगी। जल्दी से एडजस्ट करके ना स्टार्ट करते हैं। तो आप देखिए मैंने इसको अभी घुमाया ही है तो देखिए ये एकदम नीचे चला गया है। हो सकता है कैमरा एंगल से ज़्यादा पता नहीं लग रहा हो, अभी अंदर तो जा रहा है मगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा गैप आ रहा है। ये साथ वाला जो लगा है ये प्रॉपर फिटिंग में है मगर इसमें गैप आ रहा है। इसके गैप को करने के लिए मुझे क्या करना है कि ये जो मेरा डोर है ये ऊपर के साइड जाए, तो मतलब इसको मुझे लूज़ करना है। तो मैं इसको जैसे यहाँ से लूज़ करना स्टार्ट करूँगा तो आप देखेंगे ये जो है डोर ऊपर के साइड आएगा और यहाँ से गैप जो है वो कम होना शुरू हो जाएगा। इसको मैं और करता हूँ तो अब ये देखिए प्रॉपर जा रहा है, मगर अभी ये आगे पीछे है क्योंकि लेवल पे नहीं आया है। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को, इस वाले को हल्का सा टाइट कर देता हूँ ताकि इसकी पोजीशन ना हिले इस तरीके से। अब देखिए ये प्रॉपर आ गया है मगर अभी भी यहाँ पे गैप है, तो इस गैप के लिए मैं अगेन इसको और लूज़ करूँगा ताकि ये हाइट गेन करे। सेम मैं दूसरी साइड वाले को भी करता हूँ ताकि दोनों की सेम लेवल पे हाइट रहे। तो आप देख सकते हैं अब ये प्रॉपर बंद हो रहा है। तो जो यहाँ पे पहले अटक रहा था, मैंने किया क्या, इसकी हेल्प से इसकी अप साइड डाउन साइड की हाइट को एडजस्ट किया। इसकी हेल्प से मैंने इसकी पोजीशन को आगे पीछे एडजस्ट किया ताकि यहाँ पे जो डोर जो अटक रहा था वो अटके ना। तो ये तो आपको अभी मैंने इस तरीके से दिखाया, बट हो सकता है कि आपके जो almirah या कैबिनेट्स हो वो इस तरीके से ना खुलते हो, तो आपको मैं दूसरे एंगल वाले जो cabinet होते हैं जो यूँ खुलते हैं लेफ्ट राइट वाले, उन पे भी दिखा देता हूँ। तो चलिए अब सीधे वाले डोर के हिंजेस को एडजस्ट करते हैं। तो इस केस में भी देखें तो यहाँ पे देखिए गैप आ गया है, ऊपर से एकदम सीधा जा रहा है, मगर जैसे हम नीचे आ रहे हैं तो ये जो है अपनी मेन इस वाले जो सरफेस है इससे ये बाहर आ रहा है। तो अगेन इसके हिंज को हमें एडजस्ट करना पड़ेगा ताकि ये जो है ये वाला डोर ये इसके एंड पे ही एकदम प्लेन फिनिश हो। अभी आप देखें तो ये हवा में फिंगर जा रही है क्योंकि यहाँ पे और इसमें गैप आ गया है। तो इसको भी एडजस्ट करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है। अगेन आप देखेंगे इसके अंदर भी वही कॉन्सेप्ट है, हिंज लगा हुआ है। चाहे आप किसी भी ब्रांड का लें अपना फर्नीचर, हिंज का कॉन्सेप्ट सेम ही होता है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। हर एक हिंज में यही मिलेगा आपको, एक यहाँ पे स्क्रू मिलेगा, एक पीछे स्क्रू मिलेगा। इस स्क्रू से आप आगे पीछे मूव कर सकते हैं इस डोर को, और इस वाले जो स्क्रू की हेल्प से आप आगे या पीछे एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस केस में आप देखेंगे ये मेरा आगे आ गया है तो मुझे इसको पीछे भेजना है। तो अगेन पीछे भेजने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको लूज़ करना पड़ेगा। तो देखिए जैसे जैसे मैं लूज़ करूँगा ये अपने आप पीछे जाना शुरू कर देगा। ये देखिए अगर आप ध्यान से देख पाएँ तो ये जो है डोर पीछे जा रहा है। अब देखिए अब ये अभी भी है मगर मुझे इसको थोड़ा और एडजस्ट करना पड़ेगा, तो इसको मैं और लूज़ करता हूँ। देखिए ये पीछे जा रहा है, अगर आप ध्यान से वीडियो में देख पा रहे हो तो इसको जैसे जैसे मैं लूज़ करता जा रहा हूँ ये पीछे जाता जा रहा है। आप देखिए ज़्यादा लूज़ करने के कारण हुआ क्या कि यहाँ पे ये ज़्यादा पीछे चला गया, मतलब इस सरफेस से ये और पीछे चला गया। तो इसका मतलब अब मुझे इसको हल्का सा टाइट करना पड़ेगा ताकि ये अपनी उस करेक्ट पोजीशन पे आ जाए। तो अभी भी थोड़ा सा माइनर रह जा रहा है, इसको थोड़ा सा और टाइट करते हैं।
हल्का सा रह गया, एक या दो परसेंट, इसको थोड़ा और हल्का सा टाइट करते हैं। तो आप देखिए एकदम परफेक्ट लेवल पे आ गया है। अब मैं अपने फिंगर मूव कर रहा हूँ तो ये और ये दोनों एक ही लेवल पे हैं। तो इस तरीके से आप भी अपने TV Unit, cabinet या जो भी आपके घर में Shoe Rack वगैरह है उसमें भी इस तरीके से डोर्स में प्रॉब्लम आ गई है तो आप इन हिंजेस से एडजस्ट करके उस प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकते हैं। अब जैसे मैंने इसको छोड़ा वैसे ही रहने दीजिए, आपको कुछ नहीं करना है, ये हमेशा के लिए वैसे ही रहेगा। किसी दिन अगर आपको लगे फिर से इसमें प्रॉब्लम आ रही है, इन दो की हेल्प से आप फिर से अपने डोर्स को या जो भी आपको मैंने Cabinet बताया यूँ खुलने वाले या इस तरीके के डोर वाले हिंजेस को एडजस्ट करके आप ठीक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।